हेलो दोस्तों, Virat Kohli है इस प्लेयर का नाम। ये खिलाड़ी है महान, खेलता है घमासान, अपने रनों से लोगों को करता है हैरान और परेशान। बिल्कुल, क्योंकि इन्होंने 15 जनवरी 2023 को अपना सेवेंटी फोर्थ इंटरनेशनल सेंचुरी और forty six international ODI century पूरा किया और विद Style. ऐसा नहीं कि खींच टान के किसी तरह से सेंचुरी पूरा किया हो। अपने करियर के सबसे ज़्यादा छक्के इन्होंने इसी इनिंग्स में लगाए। जिस तरह से दो साल उनका बहुत ही बुरा गया, उसी तरह से जो कमबैक हुआ है वो बहुत अलग कमबैक दिख रहा है। Sri Lanka के विरुद्ध हुए ODI series में उन्होंने दो सेंचुरीज अपने पूरे किए, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ। अच्छा, क्या आप लोगों ने 15 जनवरी पे थोड़ा सा गौर किया हो? अगर हम देखें तो Virat Kohli के करियर में 15 जनवरी 2017 उन्होंने अपना सेंचुरी किया था इंग्लैंड के विरुद्ध। उसके बाद 15 जनवरी 2018 अपना सेंचुरी किया साउथ अफ्रीका के विरुद्ध। उसके बाद 15 जनवरी 2019 ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध और 15 जनवरी 2023 यानी कि कल Sri Lanka के विरुद्ध। मुझे तो लगता है कि 15 जनवरी को Virat Kohli डे के तौर पे घोषित कर देना चाहिए, जिस तरह से उनकी 15 जनवरी पे कंसिस्टेंसी हमें दिखी है। अच्छा, हम Sachin Tendulkar the master blaster के रिकॉर्ड्स के साथ Virat Kohli के रिकॉर्ड्स को अगर मैच करें तो ओडीआई में मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर के 49 Centuries है। वहीं अगर टी ट्वेंटीज़ में देखें तो एक भी नहीं। और अगर मैं टेस्ट क्रिकेट की बात करूं तो उनके Centuries है 51। टोटल बन जाते हैं कितने, 100 Centuries. वहीं अगर मैं बात करूं Virat Kohli की तो उनके 46 ओडीआई हंड्रेड्स है, एक टी ट्वेंटी और 27 टेस्ट हंड्रेड्स है। बहुत ज़्यादा तो कोई फेरबदल नहीं है, 26 Centuries ही दूर हैं Virat Kohli सचिन तेंदुलकर से। क्या Virat Kohli 100 Centuries का आंकड़ा पूरा कर सकते हैं? अगर मैं उनकी रिकॉर्ड्स की बात करूं तो 46 ओडीआई हंड्रेड्स ऑलरेडी पूरे हो चुके हैं, एक टी ट्वेंटी हंड्रेड उनके नाम है और 27 टेस्ट हंड्रेड्स उनके नाम है। तो इस एवरेज से अगर कैलकुलेशन किया जाए तो उनका एक साल में एवरेज छः हंड्रेड्स वो करते हैं, सिक्स Centuries यानी कि। तो मुझे लगता है कि पाँच से छः साल अगर वो खेल ले और अगर लक उनके साथ हो तो पाँच ही साल अगर वो सही से खेल लें पूरे कंसिस्टेंसी से, तो बिल्कुल वो आंकड़ा उनसे दूर नहीं है।
बिल्कुल उम्मीद करेंगे हम कि वो पूरा करें और 2023 जो वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें भी उनकी कंसिस्टेंसी बहुत मैटर करेगी और वो कंसिस्टेंसी बिल्कुल बरकरार रहनी चाहिए। दुआ तो वही है और बाकी खिलाड़ी तो है महान। अब करते हैं इस Video को यहीं पर समाप्त। अगर Video आपको पसंद आया तो कर दीजिएगा लाइक, कमेंट, शेयर और अंतिम सब्सक्राइब। चलिए, शुक्रिया।